अलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे इस जारखन एचरेमें 99 नोटूब चैनल के और एक नए वीडियो में किसान भाइव आज हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग के इस जारखन के धरती में हरेमे 99 सेब के पोधे का क्या ग्रोथ है और किस तरह से बड़े हो रहे हैं पोधे आज पुरा डिटेल में उसके बारे में देखने वाले हैं और जो इस समय पे आपको क्या-क्या साबधानिया रखनी होगी क्या-क्या ध्यान आपको रखना होगा उसके बारे में आज पुरा के पोधे लगे कब थे यहां सेव के पोधे लगे थे दोस्तों 8 डिसमबर 2019 को यहां प्लांटेशन किया गया था 120 पोधा हम लोग मगाया थे हिमाचल प्रदेश से हरीमन सर्माजी से मगाया थे सब सेव के पोधे करने देचितना सब गरम बतावरन में होने वाले सेव के पोधे हैं अभी फिलाल मोग बिखाते हैं कि हम लोग के पास जो पोधे लगाये थे उसका क्या हालत है और किस तरह से वह वह बड़े है देख रहा है मेरे सामने एक वल्वे है यह हैसारमग्त हमने पुर्ण न disp csop da के दोस्तो पड़ेका और ऑ हमके दोस्तों एक साल सात महिना के अंदर किस तरह से बढ़े हो चुके है समान हाइच का हो चुका है देखिए इसको डिसमबर में फूदिंग किया गूए जो कि हर साल सेव कि पोदे को पूदिंग करना पड़ता है कि जरूरी है क्यों कि पूदिंग के बाद ही आपको फूल जादा आएगा और जादा फ्रोटिंग होगा यह सही पोधा है पूरा चल रहा है सही से और मेरे से भी बड़ा हो चुका है आईए दोस्तों और देखते हैं पोधे को इस पोधा देखे हैं लेकिन यह चारेमन 99 फराइटी का ही सेव है कि हम लोग हरीम प्रुट Wanna लबा पोधा देखिए पर हान देखिए अब कितना हरा उms देखिए और अभी यह पुरा अक्षी तरह से構ट रहा है इसका पर बहुत अच्छा और देखके संस्त, अ मुंप एप पोधा यह भी पोधा। देखिए कितना अच्छा हैं वोड़ा हो चुका है यह भी पूरा घ्तर ना है इसको छात्री नुमा आपको बनाना है काटकर के और पोधा को देखते हैं विशाफिफेक दोस्रे यह ब humility कि वोड़ाइफ आप जी साल यह भी 2019 का लगाएवा प्लांट से और देखिए इसका भी ग्रोष देखिए सब पोधा मतलब सारा पोधा अब जितना पोधा देखे आज आप इसी तरह से इतना पड़ा हो चुका है यह जो पोधा है दोस्तों इसको भी देखिए यह उतना पड़ा हो चुका है और इसका भी हाइफ मेरे समान हो चुका है इसको इस जगह पे फ्रूनिंग किया गया था काटा गया था देखिए इसको काटने के बाद इधर से दोस्तो इस तरह से इसका डाली निकलता है अब ऐसे काटिंग फ्रूनिंग करना पड़ता है उसके लिए एक दूसरा वीडियो ह बहुत तरह फल लगा था एक साल में जब आ गया था दोस्तों एक साल में अलर ऐसा था फल का कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि क्या कलर है पूरा कस्मेरी कलर आया हुआ था इस पौधे में ही था फल इस पौधे को देखिए पुरा जमीन के सामने से इसका डाली है तो अब हैला आए जाएंगे दोस्तो एक लकडी जैसे था एक साल महीना में किस तरह से पोधे ब्रोध किया है और एक साल के अनदर किस तरह से इसमें पहल भी आचुके ते अब हैरां हो झायेगे दोस्तों और भी पोधे कौम लोग देखते हैं आएए दोस्ते, देखते हैं दर, ये भी हेचारे में नाइनिन गराइटी का सेव का पोधा है, और उसी साल लगाया गया था, सब बड़े पोधे देखें, ये लेकिन थोड़ा छोटा है, इसको खा गया था, गाय खा गया था, इसलिए बहुत पोधे पोधे हैं, ये भी सेव पोधा है, ये बहुत बढ़ा हो चुका, इसमें फल भी लगे थे, इतना बड़ा पोधा देखिए, उसको दिखाइए, चारो तरफ से दिखाइए कितना बड़ा हुआ है, अब इसको दोस्तों की, एक साल के अंदर, एक साल साथ महिना के अंदर, कैसे इस किस तरह से ये पो पोधे को जो बहुत बड़ा हुश्चा है, ये पोधा जो है, ये हम लोग का 2008, December 2019, जो आप बाकी पोधा देखे, उसी समय इसको भी लगाया थे हम लोग, लेकिन इस पोधे का ग्रोध देखिए, दोस्तों हम इसको चून ही सकते, इसको मतलब इसको भी फ्रूनिंग किया ग लेकिन इसका ग्रोध आप देख सकते हैं, मेरे से कितना बड़ा है और एक साल सात महिना चल रहा है इस पोधे का और एक साल सात महिना के अंदर इस पोधे का ग्रोध देखिए, इसका मोटापा देखिए, देखो, कितना बड़ा पोधा है, आप सोच नहीं सकते, कितना बड वीडियो में पुरा डीटेल में देखे दोस्तों और आज के लिए इतना ही दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं यू अपडेट के साथ थेंक यू दोस्तों